हेलो फ्रेंड्स, रिक्रूटमेंट आ रही है NIFT की तरफ से, national institute of fashion technology की तरफ से रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन निकाला गया है, जिसमें कि आवेदन मांगे गए हैं अलग अलग पोजीशंस के लिए। असिस्टेंट वार्डन की रिक्रूटमेंट है, नर्स की है, Junior Assistant की है, मैकेनिक की रिक्रूटमेंट है। तो ये रिक्रूटमेंट दोस्तों जो है वो एनएफटी में है, यानी कि एनएफटी का जो सेंटर है जोधपुर में वहाँ पे है, जो कि ministry of textile government of India के अंडर आता है। ऑल ओवर इंडिया से आप अपनी एप्लीकेशन ऑफलाइन मोड से भेज सकते हैं, लेकिन यहाँ पे एक ही पोस्ट है जिसके लिए आप एलिजिबल हैं अगर आप फ्रेशर हैं तो, उसका नाम है Junior Assistant, जिसमें कि मात्र 12th पास मांगा गया है। उसके अलावा जितनी भी रिक्रूटमेंट है उसमें 2 से 3 साल, 1 साल, 4 साल ऐसा एक्सपीरियंस मांगा गया है। तो अगर आप एक्सपीरियंस कैंडिडेट हैं तो आप उनके लिए आवेदन कर सकते हैं, लेकिन अगर आप फ्रेशर हैं तो आप 10+2 वाली यानी कि Junior Assistant की पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। डिटेल में हम लोग इसके पूरे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करेंगे, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को ध्यान से देखिए, कंप्लीट देखिए, ताकि आपको हर एक चीज़, हर एक डिटेल का पता चल जाए। ये दोस्तों नोटिफिकेशन जो कि आ रहा है national institute of fashion technology की तरफ से। लोकेशन आपकी जोधपुर राजस्थान में रहेगी और यहाँ पे ये जो है वो 4 नंबर की पोस्ट है जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे थे, Junior Assistant की। लेवल 2 का सैलरी मिलेगा, 7 टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है जिनको बढ़ाया जा सकता है, कम करा जा सकता है, ये उनके अपने हाथ में है। हर एक कैटेगरी में आपको रिक्रूटमेंट मिल जाएगी। आप जो है वो जर्नल से आते हैं, आप एससी से हैं, एसटी से हैं, ओबीसी हैं, आप यहाँ इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से आते हैं, आप सभी के लिए रिक्रूटमेंट है। इसके अलावा assistant warden, assistant warden girls, mechanic, इन सभी के लिए भी रिक्रूटमेंट है, लेकिन यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा गया है, तो आप खुद आके चेक कर लीजिएगा। हम लोग इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ जो है Junior Assistant की पोस्ट के बारे में बात करेंगे। Junior Assistant के लिए अगर आपने 10+2 कर रखी है, आप बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। साथ में आपकी टाइपिंग स्पीड 30 वर्ड पर मिनट की होनी चाहिए इंग्लिश में, और अगर हिंदी में आपको आती है तो 25 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। बाकी कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट भी आपका होगा, तो जिसमें आपको जो है वो कंप्यूटर के जितने भी सॉफ्टवेयर उनकी जानकारी होनी चाहिए, एम एस वर्ड आपको जो है वो आना चाहिए। और इन सभी के अलावा, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी के अलावा अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है कंप्यूटर का, तो यहाँ पे आपको जो है वो एडवांटेज मिल जाएगा, यहाँ पे वेटेज थोड़ा सा जो है वो बढ़ जाएगा और आपको प्रेफरेंस दी जा सकती है, यानी कि सिलेक्शन के चांसेस आपके बढ़ जाएंगे। और इसमें कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया, बिना एक्सपीरियंस के आप अप्लाई कर सकते हैं, अपनी एप्लीकेशन ऑफलाइन मोड से आप भेज सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों 27 साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है, आपकी एज 18 से कम और 27 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। Age relaxation as per government rule मिलेगी जैसा कि पहले मिलती आई है। शुरुआत में ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रहेगी, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट को आगे बढ़ाया भी जा सकता है। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें, 590 रुपीज़ फीस आपको पे करनी है, 500 एप्लीकेशन फ़ीस, और जिसमें कि 18% 90 रुपीज़ जो है आपका जीएसटी लगेगा। बाकी अगर आप एससी कैंडिडेट हैं, एसटी हैं, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, फीमेल कैंडिडेट हैं, तो आपको किसी भी तरह की फ़ीस देने की ज़रूरत नहीं है, आप बिना फीस के अप्लाई कर सकते हैं। और फीस एक बार आप पे कर देते हैं तो वो रिफंड नहीं होगी, ये चीज़ ध्यान में रख के आवेदन करिएगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो है अप्लाई करने के लिए आपको एक Application Form है जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको डाउनलोड करना है, फिल करना है, हो सके तो टाइप करवा लीजिएगा। साथ में सपोर्टिव डॉक्यूमेंट की फोटो कॉपीज़ लगानी है सेल्फ अटेस्टेड करके, और साथ में डिमांड ड्राफ्ट आपको जो है वो लगाना है National Institute of Fashion Technology के फेवर में, जो कि पेबल होगा जोधपुर में। और डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू ही आपको एप्लीकेशन फ़ीस पे करनी है। और डिमांड ड्राफ्ट की जो उल्टी साइड होती है उसके ऊपर आपका नाम, आपका मोबाइल नंबर ये लिख दीजिएगा, ताकि अगर वहाँ पे मिसप्लेस होता है तो आपको जो है वो मिल जाए। तो एप्लीकेशन जो है वो 16/5/2022 तक उन तक पहुँच जानी चाहिए। यहाँ पे एड्रेस पूरा दिया हुआ उन्होंने, अगर आप आके यहाँ पे रीड करेंगे, ये देखिए पिन कोड के साथ जो है वो एड्रेस दे रखा है जोधपुर राजस्थान का। यहाँ पे आपकी एप्लीकेशन पहुँच जानी चाहिए 16 मई तक, सिक्सटीन्थ ऑफ मई तक आपकी एप्लीकेशन वहाँ पे पहुँच जानी चाहिए शाम 5:30 बजे तक, तो आपकी एप्लीकेशन जो है वो सबमिट हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे अगर सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें, स्क्रीनिंग होगी, शॉर्ट लिस्टिंग जो है वो करी जाएगी। इसके अलावा रिटन टेस्ट, स्किल टेस्ट, इसी के थ्रू सिलेक्शन जो है वो होने वाला है। अगर आप जो हैं वो Junior Assistant के लिए आवेदन करने वाले हैं तो यहाँ पे कंप्यूटर जो आपका टेस्ट होगा, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट, ये सारा कुछ हो सकता है। बाकी रिटन टेस्ट और स्किल टेस्ट के थ्रू ही यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। तो ये जानकारी दोस्तों दी गई उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, उनकी Official Notification में। अगर आप रीड करना चाहते हैं, नोटिफिकेशन लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके फटाफट रीड कर दीजिए। और ज़्यादा Job Update के लिए आप चाहे तो हमें टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलेंगे ऐसी किसी नई Job Update के साथ दोबारा से, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।